मैं आपको ये बोल के जा रहा हूं,
ठीक है। अभी मेरा एक सवाल आपसे है, उसके बाद जफर साहब आप बोलिएगा। अभी आपने कहा कि भाई ये जनता तय करेगी कि इन्होंने काम किया कि नहीं किया, अगर जनता इन्होंने काम किया होगा तो जनता इनके साथ जाएगी। तो इस पैमाने पर क्या कांग्रेस पार्टी, आप इस बात को स्वीकार करते हैं कि 2019 में अगर जनता ने इनको स्वीकार कर लिया, मतलब पिछले पांच साल 14 से 19 तक इन्होंने काम किया था?
नहीं, बिल्कुल नहीं। बहुत अच्छा आपने सवाल पूछा और bharat jodo yatra का एक उद्देश्य ये भी है। देखिए सौरभ जी, जब भाजपा को ये मालूम चला कि हमने कोई काम नहीं किया है, जितने भी वादे किए थे उन्होंने उनको जुमले बता दिए, तब उनके पास एक ही विकल्प था कि कैसे जनता को बांटे।
हम्म
जो हिंदू मुसलमान का दौर इन्होंने आठ साल में चलाया है, सौरभ जी, देश को इतना कमजोर किसी ने नहीं किया है। ये यात्रा क्यों करनी पड़ी? आज भाजपा जैसी पार्टियां अपने व्यक्तिगत स्वार्थ के लिए देश को जो कमजोर कर रही है, देश तो चलेगा, आज भाजपा है, कल कांग्रेस होगी, कल कोई और पार्टी होगी, कुछ होगा, पर देश को तो हमको बचाना है।
ठीक है, मतलब अगर ये चुनाव जीत भी रहे हैं तो वो भी अपने काम पर नहीं जीत रहे, नफरत और डर फैला करके जीत रहे हैं।
कांग्रेस की जिम्मेदारी है, हर भारतीय की जिम्मेदारी है कि हमको जो नफरत की राजनीति में, सौरभ जी आप जवाब तो खत्म होने दीजिए प्लीज।
ओके,
सौरभ जी, सौरभ जी जवाब तो खत्म होने दीजिए प्लीज।
आपने बोल लिया रोहन जी, अच्छा बोलिए,
खत्म नहीं हो रहा है, नहीं हुआ, मेरा जवाब खत्म नहीं हुआ ना सौरभ जी, थर्टी सेकंड्स दे दीजिए। मेरा सिर्फ ये कहना है कि जब देश को जोड़ने की बात है, भाजपा की बौखलाहट स्वाभाविक है कि इन्होंने कभी देश को जोड़ा नहीं है, देश को जोड़ा है। दो ही मुद्दे हैं, फर्जी राष्ट्रवाद और हिंदू मुसलमान। अगर ये दो मुद्दे हटा दो, भाजपा का कमल वहीं पर मुरझा जाएगा।
चलिए ठीक, ठीक है,
और ये शुरुआत भाजपा bharat jodo yatra से हो चुकी है।
बोलिए जफर साहब।
देखिए, अभी थोड़ी देर पहले ये बात कर रहे थे सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में कि उनके प्रतिमा का अनावरण कल किया गया है, बट सच पूछिए तो ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, इसी सरकार की ये सोच हो सकती है, देश हित में सोच हो सकती है कि जिन लोगों को, जो देश के आइकन है, महानुभाव हैं, उनको जो मान सम्मान देने का काम होना चाहिए था वो नहीं हुआ। इसलिए हमारी पार्टी ने, हमारी सरकार ने, आदरणीय प्रधानमंत्री के जी के नेतृत्व में वो वो हम उन लोगों को, सबको, जिनको, जिन लोगों को इग्नोर किया इन लोगों ने, उन लोगों को जिनको देना चाहिए था, जो देश के लिए
और आइकन का विरोध किया उसका क्या? सावरकर ने इसका आइकन का
रोहन जी एक एक करके,
बलिदान
विरोध किया था,
रोहन
दिया है,
उसका क्या
जी एक एक करके,
जिन्होंने
जवाब दे दीजिए।
रोहन जी एक एक करके प्लीज, बीच में नहीं।
आहुति दी है अपने देश के लिए। मैं बीच में नहीं बोलता हूँ भाई, जिन्होंने अपने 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 जान की कुर्बानी दी है, जिन्होंने आहुति दी है, वैसे लोगों के लिए जो देश के लिए आइकन बन सकते थे और हैं, इनके नज़रों में नहीं थे, इसलिए उनको कभी मान सम्मान देने का काम नहीं किया। हमारे सरकार ने किया। जनता भी इस बात को तस्लीम करती है कि भाई क्या राजीव गांधी जी से के बाद मिलना चाहिए था, और वो भी हमारी कोशिशों के बा, बाद मिला है। बाबा साहेब अंबेडकर को जो देश का भारत रत्न अवार्ड जो है जो है वो जो मिला है, वो सबसे पहले किसने दिया? हमने, हमारी कोशिश से दिया। आपने दिया कभी उनको? आज देखिए जो पटेल साहब के बारे में जो हम लोग जितनी बातें लोगों के दरमियान लेके गए, वो कभी आपने किया? आपने तो हर इंस्टीट्यूशन में बस दो ही चार नाम जो परिवार के थे उसी के गुणगान गाने लगे, उसके अलावा तो आपने कुछ किया नहीं। आज देश की जनता जब जानती है कि ये लोग थे, बलिदानी लोग थे, जिनके बलिदान से देश जो है आजाद हुआ है, इनका बहुत जो बहुत बड़ा योगदान रहा है, उनके बारे में अगर देश की जनता जानती है तो इसी सरकार की वजह से जानती है।
जी। नहीं नहीं तो ये सब तो उसको फर्जी कह रहे हैं ना, अभी आपके सामने कहा तो ये फर्जी राष्ट्रवाद है, ये सब बातें फर्जी राष्ट्रवाद कह रही कांग्रेस।
आपने तो उनको दबा दिया था। सुभाष चंद्र बोस की जगह नहीं नहीं इसीलिए कह रहे, नहीं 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 इसीलिए कह रहे हैं कि देश की जनता को तो आप मूर्ख नहीं बना सकते ना।
क्यों फर्जी है वो भी बता रहा हूं।
आज देश की जनता के सामने खड़े हो जाए, एक rahul gandhi जी एक, एक तरफ जो है आदरणीय प्रधानमंत्री जी, लोकप्रियता आप देख लीजिए, तराजू में आप ही तौल लीजिए, मैं नहीं तौलता हूं, दोनों तरफ जो है आप ही देखिए वजन रख के, आपके सामने समझ में आ जाएगा तराजू किधर जो है झुका हुआ है, बिल्कुल ऐसे है, समझ रहे ना, इसमें टेढ़ा, मतलब एक तरफ झुका हुआ rahul gandhi जी लटके हुए कहीं, तो दो चार परसेंट पाँच परसेंट पे लोकप्रियता। तो आपको भी समझना पड़ेगा कि आप ऐसे मुद्दे उठाइए जो जनता के हित के मुद्दे हों, जनता से, जनता जिससे आपसे रिलेटेड नहीं, रिसेप्टिवनेस होना चाहिए ना, कोई जनता को समझ में तो आना चाहिए।
जी।
आप कह रहे हैं दो चार कार्यकर्ता जुड़ गए, अरे भाई कार्यकर्ता नहीं, वो तो जुड़े ही हैं आपके साथ, जनता जुड़नी चाहिए।
चलिए चलिए, अच्छा ठीक।
जनता कहाँ है बताइए?
अब देखिए राहुल rahul gandhi की यात्रा का कितना को
डेढ़ सौ, हमने
सौरभ जी,
कितना रिसेप्शन मिल रहा है ये तो ये बाद में पता चलेगा, अभी तो यात्रा तीन दिन में शुरू हुई है।
पूछा डेढ़ सौ दिन रहेंगे।
चलिए ठीक है, और आज rahul gandhi से ये सवाल भी हुआ कि इसका कांग्रेस पार्टी को फायदा होगा कि नहीं होगा, कितना फायदा होगा, तो उन्होंने कहा कि नुकसान तो नहीं होगा ना, कम से कम तो फायदा ही होगा। रोहन गुप्ता जी।
सौरभ जी, अभी इन्होंने सरदार पटेल जी की बात की, सुभाष चंद्र बोस जी की बात की। देखिए इनकी मजबूरी देखिए कि विपक्ष के नेताओं की बात करनी पड़ती। आज मुझे एक सवाल ये होता है, क्या कभी सरदार पटेल जी आरएसएस में गए या जनसंघ में गए? नहीं। कभी सुभाष चंद्र बोस जी गए? आज ये डॉक्यूमेंटेड फैक्ट है कि आजाद हिंद फौज का जो विरोध है सावरकर ने किया था, ये डॉक्यूमेंटेड फैक्ट है आरएसएस पे बैन सरदार पटेल ने लगाया था। ये कौन से मुंह से बात कर रहे हैं? ये उनकी मजबूरी है क्योंकि उनके पास खुद के कोई नेता है नहीं, इसलिए हमारे नेता और करे अच्छी चीज है, हम तो खुश हैं। आज कांग्रेस के पूर्व प्रमुख का रिस्पेक्ट जिस पार्टी को करना पड़े, हमारे लिए तो गौरव की बात है, पूरे देश के लिए गौरव की बात है। मुद्दा ये हिपोक्रेसी की मैं बात कर रहा हूं सौरभ जी, पूरे देश के जो मुख्य मुद्दे उसे ध्यान कैसे भटकाएं। अगर आपने परफॉर्म किया है, आप अपना रिकॉर्ड कार्ड दीजिए। सौरभ जी, आप इतनी डिबेट करते हैं, एक वरिष्ठ पत्रकार है, मुझे बताइए एक भी भाजपाई नोटबंदी को उपलब्धि क्यों नहीं बताता है? आज इतने करोड़ रुपए इस पब्लिसिटी किए गए, ये कहा गया कि हम देश के लिए हमको लाइन में खड़ा रहना है, ये राष्ट्रवाद की बात है, आतंकवाद खत्म हो जाएगा। ये मजाक थोड़ी चल रहा है देश के सामने। तीन काले कानून, कम से कम आपने 100 से 150 डिबेट की होगी, कम से कम हजार किसान, किसानों की हत्या हुई उसमें।
आज उन्होंने वापस ले लिए, पंजाब का चुनाव आया। ये कोई मजाक समझ रखा है क्या देश का? और फिर आप बात करने को तैयार नहीं है। जो चीजें आपने अपनी उपलब्धि बना बना के देश पे थोपी, आज वही चीज आपके खिलाफ जा रही है, वो जाने दीजिए। साढ़े सत्ताईस लाख करोड़ देश की जनता की जेब से पेट्रोल और डीजल के टैक्स पे लूटा है, ये देश की जनता के सामने है। आज सात आठ महीने से क्रूड का जो रेट है सबसे कम है, आज तक जो उसकी रियायत है जनता को नहीं मिली है। आज गैस के बॉटल की हम बात करें, हर मुद्दे पे जनता का शोषण कर रहे हैं और कांग्रेस को कोसने का काम कर रहे हैं। अरे आपको अपने काम पे इतना भरोसा है, अपने वादों पे अगर कुछ काम किया है तो उसकी बात कीजिए ना। विपक्ष का काम है, हम हमारे मुद्दे लेके जनता के बीच में जाएंगे और हम हमारी बात करेंगे। क्यों आपको बौखलाहट हो रही है? क्यों आप पूरे स्ट्रक्चर का दुरुपयोग कर रहे हैं? जो भी आपके खिलाफ आवाज उठाता है आपका दुश्मन हो जाता है, आप उसके पीछे लग जाते हैं। और जैसे आपको हेमंत विश्व शर्मा की बात की, वो आपके वॉशिंग मशीन में गए, आज सफेद होके बाहर आ गए। तो ये नहीं चल सकता है। देश की जनता समझ चुकी है।
नहीं, अभी आपने सुना ना, ने दो बार एक बात कही, अभी इन्होंने दो बार एक बात कही कि ये जेल जाने का डर है, ये कह रहे हैं जेल जाने का डर है Rahul Gandhi को, जेल जाने के डर से ध्यान भटका रहे हैं, कह रहे हैं।
आठ साल तक तो अपने नफरत की राजनीति के सहारे अपनी नैयात करा दी, पर अब नहीं कर पाएंगे आप। आने वाले दिनों में देश की जनता समझ चुकी है। अरे भाई साहब, ये यात्रा में सामने खड़े हैं। मेरी बात सुनिए सौरभ जी, अगर डर होता तो दिल्ली में भी यात्रा नहीं करते, अगर डर होता तो ये यात्रा भी नहीं करते, अगर डर होता तो डंके की चोट पे जो राहुल जी बात करते हैं कोई भी नेता बात नहीं करता। डर नहीं है, यही तो यही तो बीजेपी की बौखलाहट है कि इस आदमी के ऊपर हमने इतना अत्याचार कर दिया, इतने गलत इल्जाम लगा दिए, पर इसको कोई डर ही नहीं है, क्योंकि उसके दिल में देश की जनता है, क्योंकि उसके दिल में 130 करोड़ भारतीयों का जो हित है, जो मोदी सरकार अपने दो चार
देखिए,
ठीक है,
साथियों के लिए कुर्बान करने जा रही है, जो 10 लाख करोड़ के लोन अपने साथियों को उन्होंने माफ किए, आज किसानों का कर्ज माफ करने में उनको तकलीफ हो रही है और हर आदमी से लूट हो रही है।
चलें ठीक है रोहन जी, अभी जरा राहुल जी वाली बात पर मैं जवाब ले लूं।
और कौन कौन सी चीजों पे जीएसटी, आप देखिए, मरने के बाद लकड़ियों के ऊपर जीएसटी, दही के ऊपर जीएसटी, पनीर के
मैं जरा सा।
ठीक है, ठीक ठीक ठीक।
ऊपर जीएसटी, आम जनता को लूटने का काम ये सिर्फ भाजपा का काम है और देश की जनता समझ चुकी है।
अभी आपने राहुल जी की जो बात कही है कि इस आदमी पर इतना जुल्म हुआ, उसके बावजूद Rahul Gandhi एक ऐसे व्यक्ति हैं जो बीजेपी के खिलाफ बोलने से डरते नहीं हैं देश में। राहुल जी ने भी कहा था, अभी अपनी रैली में ही कहा था कि मुझसे पचपन घंटे पूछताछ किया, पांच साल पूछताछ कर लीजिए, मुझे कोई डर नहीं है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।